Property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये एक ऐसा चैनल है जो आपको real estate ट्रेनिंग और real estate में बेस्ट एडवाइस देता है, एक्सपर्ट एडवाइस देता है, ताकि आप में real estate में इन्वेस्ट करने का या real estate को खरीदने का या real estate को बेचने का आपके पास कॉन्फिडेंस लेवल सही हो, ताकि आपके साथ कोई सामने वाला बंदा आपको बुद्धू ना बना सके, आपको मूर्ख ना बना सके या आपका फाइनेंशियली लॉस ना कर सके। सो, हमारा चैनल जो है ये एक यूनिक चैनल है, ये बिल्कुल अलग तरह का चैनल है जो आपकी हर संभव सहायता करने के लिए तत्पर रहता है। दोस्तों, मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate coach, real estate books का ऑथर, motivational speaker. आज का जो टॉपिक है ये कई बार मैं मेरी ध्यान में आया, पूछते हैं लोग कि एक इफेक्टिव real estate broker कैसे बना जाए। तो उसके ऊपर मैंने बात की है qualities of an effective real estate broker. जो मेन मेन है, क्वालिटीज तो बहुत होनी चाहिए, जितनी भी आप में ज़्यादा से ज़्यादा क्वालिटी होगी उतने ही आप इफेक्टिव ब्रोकर या इफेक्टिव इन्वेस्टर real estate के बन सकते हो। ये आपकी टैलेंट के ऊपर डिपेंड करता है। टैलेंट में आपका कम्युनिकेशन स्किल, आपकी पर्सनैलिटी, आपका कॉन्फिडेंस, ये सब आ जाता है। लेकिन जो चार मेन चीज़ें मैंने देखी हैं इसमें, वो जो मतलब मैंने ज़िंदगी में अपनाई है, तो वो जिन वो आपके साथ मैं बात करना चाहता हूँ, ये आप नोट कर लेना, ये बहुत आपको काम आने वाली चीज़ है। सबसे पहले मैंने लिखा मल्टी टास्कर या मल्टी टैलेंटेड। मल्टी टैलेंटेड तो होना ही चाहिए, टास्कर हो या ना हो ये बात की बात है। मल्टी टैलेंटेड का मतलब है कि आदमी को, जिसको हरफन मौला कहते हैं, हरफन मौला होना ही चाहिए, क्योंकि आपको पता नहीं किस तरीके से जाके कहाँ पर आपको किस तरीके से बंदों को, किस तरीके के बंदे को डील करना पड़ सकता है। यदि आप उनको डील कर सकते हो तो बिल्कुल आप कामयाब हो सकते हो, क्योंकि हमारी किसी के साथ जो लड़ाई है, लड़ाई यही है कि अपने विचारों की लड़ाई है। हम जब real estate broker के तौर पर सामने बैठते हैं और हमारे सामने ग्राहक बैठा है, हमारी यही है कि हमने अपनी बात मनवानी है, ग्राहक अपनी बात मनवाता है। यदि आप अपनी बात मनवाने में कामयाब हो जाते हो तो आप कामयाब हो जाते हो। यदि आपको किसी दूसरे की बात मानने पड़ जाए तो दूसरा आदमी ज़्यादा कामयाब हो जाता है। ये नहीं कि आप बिल्कुल हार गए हो, ठीक है, कुछ हाँ कुछ प्लस माइनस करके कुछ सिस्टम बन जाता है, कुछ एडजस्टमेंट्स हो जाती हैं, इसमें आप बहुत कंफर्ट, जो कंफर्ट लेवल है आपका वो सही रहता है। सो, मैंने मल्टी टास्कर में मैंने ये लिखा है, मल्टी टास्कर क्या है कि हम कई बार, मैं अपनी ज़िंदगी में मैंने कई बार छः छः सात सात आठ आठ डील्स इकट्ठे शुरू की हुई थी।
तो उसमें हमें क्या फ़र्क पड़ता था? पहली बात तो यदि मैं मल्टीटास्कर हूँ, मेरी आठ डील्स चल रही हैं, दस डील चल रही हैं, यदि मैं दसों को मैनेज करने में कामयाब हो गया तो इसका मतलब मेरे को दस दस डील्स में से मेरे को पैसा मिलने वाला है। मतलब मैं जितनी भी चाहूँ अपनी आमदन कर सकता हूँ। यदि मल्टीटास्कर आदमी है, यदि उसका कोई हेल्थ इशू आ जाए, कोई और इसमें प्रॉब्लम आ जाए, यदि वो उसको ना कर पाए, हैंडल ना कर पाए या उसको सक्सेसफुली उसको अपने अंजाम ना दे पाए, तो उसमें उसका नुकसान भी ज़्यादा हो जाता है। कई लोग मैंने देखे सिर्फ एक डील पर फोकस करते हैं, जब तक वो डील नहीं हो जाती तब तक वो आसपास देखते नहीं। जैसे घोड़े की आंखों पर ये खोपे लगे होते हैं ना, उस तरीके का वो चलते हैं कि जब तक एक डील उनकी फाइनल नहीं होगी तब तक दूसरे के बारे में नहीं सोचते ही नहीं। लेकिन मैं अपने बारे में बताता हूँ कि मेरी तो पता नहीं छः छः सात सात आठ आठ दस दस डीलें चलती रहती हैं, मतलब पहले भी चलती थी, अभी भी चलती रहती है। हाँ, ये उसमें यदि मैनेजमेंट करने में प्रॉब्लम आ गई तो नुकसान भी ज़्यादा हो जाता है, यदि आप मैनेज कर जाते हो तो उसमें आपका फ़ायदा भी बहुत हो जाता है। इस करके मल्टी जो मल्टी टैलेंटेड है वो तो होना ही चाहिए। मल्टी टास्कर यदि आप बन सको तो ज़रूर बने, नहीं बन सकते तो कोई दिक्कत नहीं, कोशिश करके देख लेना, नहीं तो एक डील भी एक, एक वो करोगे तो भी आपको कोई नुकसान होने वाला नहीं। दूसरे नंबर पर मैंने लिखा कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंटली आप कैसे काम कर सकते हो। मैं तीन चार यहाँ पर Brokers को ऐसे जानता हूँ जो किसी के पीछे इस तरीके से लग जाते थे जैसे उसकी जान लेके छोड़ेंगे। ये जसदीप सिंह है यहाँ पर, काफ़ी अच्छा ब्रोकर है, काफ़ी बड़ा काम है उसका। तो उसने मेरे को एक बार बताया था कि मैं पहली डील कैसे करा। तो मैं कहता है किसी बंदे ने कोई प्लॉट लेना था, ये नाइन्टी, नाइन्टी वन की बात है शायद, तो प्लॉट लेना था। कहता मैं कॉलेज में पढ़ता था, मैं रोज़ उसके घर जाना शुरू हो गया, सुबह भी शाम भी, सुबह भी शाम भी। कहता एक दिन उसने मेरे को अंदर बुलाया, अंदर बुला के बैठा बैठाया और मेरे को ये कहा कि यार मैंने डील लेनी नहीं थी, लेकिन जो तेरा ये कंसिस्टेंटली तुमने परफॉर्म किया है, इस बात से मैं प्रभावित हो गया हूँ, अब मेरी डील तू करवा दे। तो उस, उस समय उसकी दो लाख पाँच लाख दस लाख की जितनी भी डील होगी उसके हिसाब से उसको पैसे मिले और वो बंदे ने उसको अप्रिशिएट किया। इस तरीके से यहाँ बलविंदर सिंह है एक, वो भी इसी तरीके से काम करता है। और एक आदमी, मतलब मैंने ये भी देखा किसी आदमी के हमने दस हज़ार रुपये देने होते हैं ना कई बार, तो पैसे ये नहीं कि उसके पैसे नहीं होते उसके पास, पैसे भी होते हैं, लेकिन उनका फॉलोअप इतना तगड़ा होता है कि उससे बाहर जाया ही नहीं जाता। मतलब उसको कई बार तो ऐसे होता है कि यार चलो यार इसको पैसे दो, गले से उतारो।
ये नेटवर्क मार्केटिंग में भी ऐसे होता है, कई बार हम नहीं चाहते कि हमने कम काम करना है, लेकिन किसी आदमी के साथ हमारे रिलेशन होते हैं, वो बार बार आता रहता है, बार बार आता रहता है, तो हम कहते हैं यार तू पाँच हज़ार दस हज़ार जो लेना ले रे, यहाँ से निकल। तो इस तरीके से हम ये कंसिस्टेंसी जो है ये इसको बरकरार रखते हैं। और इसके उल्ट मेरा दूसरा है, मैं किसी कोई मेरे मैं जब मैं काम करता था तो मेरे पास ग्राहक रहते थे, तो जो आदमी मेरे हिसाब से नहीं चला, जो आदमी अपने तरीके से कोई कर रहा है या मैं फ़ोन कर रहा हूँ फ़ोन का जवाब नहीं दे रहा, अभी भी कोई आदमी कोई पीछे आया था कि मैंने तेरह करोड़ रुपए इन्वेस्ट करना है, मैं दो बार तीन बार उसको फ़ोन किया कि यार तुमने क्या किया क्या नहीं किया, तो उसने मेरा फ़ोन उठाना बंद किया, मैंने बिल्कुल उसके ऊपर लाइन मार दी। मतलब मैं ऐसा हूँ कि मैं मतलब छांटी बहुत ज़्यादा की मैंने ग्राहक की, छांटी इस तरीके से कि मैंने कहा कि यार ये नहीं, मेरी बात नहीं माननी तो जहाँ मर्जी तू चला जा। और एक बार मैं आपको 2003 के आसपास की बात सुनाता हूँ, तो गुरविंदर सिंह सैनी नाम का बंदा आया था मेरे पास, जो कहता था मैंने मेरे को डील लेके दो, 400 गज का प्लॉट चाहिए था, 400 गज के प्लॉट का रेट था 22 लाख रुपया, और वो मेरे को कह रहा है जी आप 18 लाख में लेके दो। तो मैंने कहा भाई 18 लाख में नहीं मिलेगा। तो वो बैठे बैठे चलो बातचीत जैसे उसको चाय पानी पिलाया, उसने को मैंने बोला कि तुम्हारा फ़ोन नंबर क्या है, फ़ोन नंबर उसने अपना हाथ मतलब उसमें एक स्लिप पे लिख के रख दिया टेबल पर, और वो जाते समय फिर वो कहने लगा कि मेरे को ये जो 22 लाख का प्लॉट है यदि अठारह साढ़े अठारह के पास मिलता हो तो मेरे को आप फ़ोन कर देना। मैंने उसके सामने उसके लिखा हुआ एड्रेस, पर्ची, जो भी टेलीफोन नंबर लिखा तो सब उसके सामने फाड़ दी। मैंने कहा you are not a genuine purchaser, 22 lakh की चीज़ 18 लाख में मिलेगी नहीं, यदि मिल भी गई तो हम किस लिए बैठे हैं, तो 18 लाख की चीज़ हम लेंगे और तेरे को फिर भी 22 लाख की मिलेगी, 21 की मिले 22 की मिले, जो भी मिले, इस तरीके से, क्योंकि तू सिर्फ टाइम खराब करने वाला है। हम जो इतने यहाँ 200 प्रॉपर्टी डीलर बैठे हैं मोहाली में, तो यदि 22 लाख की चीज़ 18 में मिलेगी तो क्यों नहीं लेंगे वो, और ते, तेरे को क्यों देंगे फिर 18 में। तो उसके सामने ही उसकी मैंने पर्ची फाड़ दी थी। तो मतलब मैं कंसिस्टेंसी पे कम जाता हूँ, मैं चलता रहता हूँ चलता रहता हूँ, एक चला गया दूसरा तीसरा जैसे भी है जिस तरीके से उसको डील करता है तो करना है। लेकिन कंसिस्टेंटली जो काम करते हैं आदमी वो भी बढ़िया रहते हैं, बहुत अच्छा कमाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि जसदीप सिंह ने कमाया, बलविंदर सिंह है, एक आदमी था किसी के दस हज़ार रुपये लेने थे उसी ने, और मेरा ख्याल है उसने कम, कम से कम मैं उसको देखा जैसे दोस्त से लेने थे कम से कम पचहत्तर चक्कर लगा दिए, तो वो दस हज़ार रुपये लेके गया।
और इसकी जगह मैं होता, मैं कहता चल ठीक है यार लाइन मारो, जिस दिन तेरे पास होंगे तो दे देना, नहीं होंगे तो कोई बात नहीं। दोनों में फ़र्क है, मेरा सोचने का एंगल और है, उनका एंगल और है। अगला लिखा मैंने प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन होती है टाल मटोल करना, आगे कर देना, आज का काम कल को, कल का परसों को, परसों का चौथ, ये, ये हमारे में नहीं होना चाहिए। ये क्वालिटीज़ में नहीं है, ये डिसक्वालिटी है। जो काम करना है वो काम करना है, आज ही करना है, और उसकी लिस्ट बना लेनी है, टू डू लिस्ट बना लेनी है, कोई हमने प्रॉपर तरीके से काम करना है। और सुबह उठ के जो भी हमने आज पूरे दिन की प्लानिंग है सुबह उठ के कर लेनी है। मैं हमेशा यही करता हूँ, मैं आठ बजे से लेके नौ साढ़े नौ बजे तक जहाँ जहाँ भी मैंने अपनी कोई बात कहनी होती फ़ोन पर बात कह देता हूँ, और उसके बाद जो दिन में उनके मिलने की मीटिंगें फिक्स कर लेता हूँ। तो ये प्रोस्टिक प्रोक्रेस्टिनेशन है, ये नहीं होनी चाहिए। टाल की जो आदत है आपको, टाल मटोल करने की आदत है, ये आप में बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। चौथा मैंने लिखा है your determination to earn from real estate as part time और फुल टाइम बिजनेस। आप में भूख होनी चाहिए कि मैंने कोई काम करना, कोई सपोज मैं जब बैंक में काम करता था तो मैं part time business part time करता था, मेरे में भूख थी कि मैं यार करना है, सीखना है। यदि मैं सीखता था तो करता था, करने में थोड़ा थोड़ा पहले तो थोड़ा थोड़ा करना शुरू किया। पहली डील में मेरे को दो हज़ार रुपये बचा था, पच्चीस सौ रुपये शायद बचा था, नाइनटीन नाइन्टी टू या नाइन्टी थ्री के बीच में, दिसंबर की बात है शायद, तो दो ढाई हज़ार रुपये बचा। लेकिन मैं सेटिस्फाई था कि मैंने कुछ अपनी जॉब के बिना कुछ कमाया। यदि आप भी जॉब कर रहे हो, कोई दुकानदार हो, कोई आपका बिजनेस है, कोई आप वकील हो, कोई आप डॉक्टर हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसमें थोड़ा बहुत अपनी एफर्ट्स डाल के उसमें से पैसा कमा सकते हो। Real estate जितना आसान काम कोई नहीं है, जितना Real Estate Business करना आसान है। Real Estate Business करने से ही हमें क्या मिलता है, लाइफ ऑफ सिग्निफिकेंस मिलती है, जिसमें हमारे पास टाइम भी रहता है, हमारे पास पैसा भी रहता है। बिना पैसे के लाइफ किसी काम की नहीं। यदि आपके पास पैसा बहुत हो, खाने का टाइम ना हो, तो वो लाइफ भी किसी काम की नहीं। इसलिए मैं बोलता हूँ, बार बार बोलता हूँ, मैं अपनी किताब not Mad So bad जो Punjabi में है, वो मोटिवेशनल किताब है, उसमें भी मैंने ये लिखा है बार बार कि आपको इन बातों का ध्यान रखना है ताकि आपके साथ या आप उस बात पर गौर करके अपनी ज़िंदगी में सक्सेस ला सको। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही है। ये सिर्फ क्वालिटी सी, इसके बिना भी है। आपके पास डॉक्यूमेंटेशन की नॉलेज चाहिए, मास्टर प्लान की नॉलेज चाहिए, आपके पास जो आने वाले प्रोजेक्ट है उनकी नॉलेज चाहिए। ये नॉलेज तो होनी चाहिए, लेकिन बेसिक जो आपकी पर्सनैलिटी को इफेक्ट करती हैं, पर्सनैलिटी में होनी चाहिए। ये आप मल्टीटास्कर, मल्टी टैलेंटेड हो, कंसिस्टेंसी हो आपके पास, प्रोक्रेस्टिनेशन ना हो और डिटर्मिनेशन हो कि मैंने काम करना है।
तो यदि आप काम कर लोगे तो बढ़िया, बहुत अच्छा, इसमें आपको कामयाबी मिल जाएगी। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर कर देना और इस पर चर्चा कर लेना। आपका सवाल कमेंट बॉक्स में। यदि वीडियो अच्छी लगे तो इसके ऊपर आप कोई भी कमेंट देके हमें अप्रिशिएट कर सकते हो। चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबा देना ताकि कोई अच्छी वीडियो आपके आपसे मिस ना हो जाए। मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखें, सीखते जाएं, इस तरीके से लर्न करते जाएं। यदि आप इस तरीके से लर्न कर लोगे तो आप अर्न करना आपके लिए बहुत ही छोटा सा गोल हो जाएगा। Thank you very much.